ये देश की भावना है कि आतंकियों को घर में घुसकर मारा जाए। मेरे आदिवासी भाइयों बहनों, मुझे बताइए, ये घर में घुसकर मारने वाला रास्ता सही है कि गलत है? आप खुश हैं? ये modi घर में घुस करके मारता है तो आपका सीना चौड़ा होता है, आपका माथा ऊंचा होता है, हर हिंदुस्तानी को गर्व होता है। भाइयों बहनों, यही आपके दिल की बात को जवाब दिया है हमारे वीर सपूतों ने। आइए हम वीर सपूतों का जितना गौरव करें कम है। यही नए भारत की नीति होनी चाहिए। भाइयों और बहनों, congress सैनिकों से विशेषाधिकार छीनने पर और देशद्रोह का कानून खत्म करने जैसे विषयों को लेकर जनता के बीच गई, जिसको देश ने ठुकरा दिया है। देश इस बात पर एकमत है कि जो लोग जम्मू कश्मीर के लिए अलग प्रधानमंत्री की पैरवी कर रहे हैं, उन्हें इस चुनाव में बड़ी से बड़ी सजा दी जाए। देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? भाइयों बहनों, पूरा हिंदुस्तान दे रहा है और आप भी देने वाले हैं, मुझे पूरा भरोसा है। देश उन लोगों को भी कड़ी सजा देना चाहता है जो सोचते हैं कि सेना में, आप सुन के हैरान हो जाओगे, कर्नाटक में congress ने जिनको मुख्यमंत्री बनाया है उस मुख्यमंत्री का बयान है। और मेरे आदिवासी भाई, चाहे मेरे दाहोद के हो, झाबुआ के हो, धारकार के हो और यहां के हो, मैं इन सबको जानता हूं। ये सुरक्षा बलों में, यूनिफॉर्म की दुनिया में देश की इतनी बड़ी सेवा करते हैं, हम उनका उपकार कभी भूल नहीं सकते। इतना काम करते हैं, मैं सबको जानता हूं। लेकिन कर्नाटक में congress ने जिनको मुख्यमंत्री बनाया, उन्होंने एक बयान दिया है। ये बयान सुनने के बाद इस देश का कोई व्यक्ति आने वाले 100 साल तक कभी congress को वोट नहीं देगा, ऐसा गंदा बयान दिया है।
और अभी तक कांग्रेस ने इस बयान से उनका लेना देना नहीं है, ये बोलने की हिम्मत भी नहीं की है। सत्ता का नशा, सत्ता का शौक कांग्रेस के सर पर इतना हावी है कि इतना बड़ा गुनाह है, फिर भी कांग्रेस के मुंह से आवाज नहीं निकल रही है। भाइयों बहनों, ये कांग्रेस ने जिनको मुख्यमंत्री बनाया है, उन्होंने क्या कहा है मैं बताऊं आपको? बताऊं? बताऊं? उसके बाद ये पूरे हिंदुस्तान में और मध्य प्रदेश में जीवन में कभी कांग्रेस को वोट मत देना भाई। उन्होंने क्या कहा मैं बताता हूं। उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये कहा कि सेना में वो लड़के जाते हैं जिनको खाने के लिए रोटी नहीं है, वो भूखे मरते हैं इसलिए सेना में जाते हैं। भाइयों बहनों, ये हमारे संतानों का अपमान है कि नहीं है? आदिवासियों का अपमान है कि नहीं? वीर माताओं का अपमान है कि नहीं है? ये देश की सेना का अपमान है कि नहीं है? अरे कांग्रेस के चेले चपाटों और उनके साथियों, क्या भाषा बोल रहे हो? अरे मेरा आदिवासी बच्चा जब सीमा पे जाके खड़ा रहता है, वो रोटी खाने के लिए नहीं, वो गोली खाने के लिए तैयार रहता है। वो अपने सपनों के लिए नहीं, वो मेरे देश के सपनों के लिए जिंदगी खपा देता है। क्या ये वीरों का अपमान, मेरे आदिवासी भाई बहनों का अपमान, मेरी वीर माताओं का अपमान, क्या ये देश सहन करेगा? क्या करना चाहिए? क्या उनको सजा देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? भाई और बहनों, मैं हमारे जनजातीय समाज, आदिवासी समाज का आभारी हूं कि उन्होंने कांग्रेस की सच्चाई को पूरी तरह पहचाना है और हमेशा हमेशा के लिए कांग्रेस उनके झूठ, उनके प्रपंच, उसको नकार दिया है। और अब आदिवासी समाज कांग्रेस के झूठ को, कांग्रेस को ही सवाल पूछने लगी है। मैं आपको, क्योंकि मैं गुजरात से आता हूं, वहां बहुत बड़ा आदिवासी समाज है, उनके बीच रह करके आया हूं, उनकी समस्याओं को जानने वाला इंसान हूं। इतना ही नहीं, मेरी एक किताब है, आदिवासियों के कल्याण के लिए कौन सा रास्ता हो, बहुत साल पहले लिखी मेरी एक किताब है जी। मेरा क्या कमिटमेंट है वो तो तब तो मैं प्रधानमंत्री भी नहीं था, किस प्रकार से काम करता हूं वो मैंने उस, और मेरे जवानी के कुछ साल सिर्फ आदिवासी इलाके में जनसेवा में एक वॉलंटियर रूप में बिताए हैं, इसलिए मैं आदिवासी समाज की सुख दुख को जानता हूं। मैं आपको इस बात के लिए भी आश्वस्त करता हूं कि जब तक, और ये मेरे शब्द आप लिख करके रखिए, जब तक modi है, जब तक bjp है, तब तक जंगल में रहने वालों के अधिकारों को, उनकी जमीन को कोई हाथ नहीं लगा सकता। ये झूठ फैलाने वालों को सजा दो। आपके अंदर विभाजन करने का खेल खेलने वालों को जवाब दो। आपको दुविधा में डालने का नाटक ये सदन लगा, अटल जी की सरकार के समय भी ऐसा ही चलाया था। यही उनका खेल है। उनको आदिवासियों का कल्याण नहीं करना है। मेरी तो किताब है, जो भी उसमें आप में पढ़े लिखे हो, एकेडमिक वर्ल्ड में इंटरेस्टेड हो, जरूर उस किताब को पढ़े।